इस वीडियो में हम कैपी बारा के बारे में जानेंगे कैपी बारा या ग्रेटर कैपी बारा हाइडरो चेरस दक्षिन अमेरिका का मूल निवासी है कैपी बारा विशाल गुहावाला चुहा है यह सबसे बड़ा जीवित चुहा है और हाइडरोचोयरस प्रजाती का सदस्य है एक मात्र अन्य सदस्य लेसर कैपीबारा हाइडरोचेरस इस्थमियस है इसके करीबी रिष्टेदारों में गिनी सुवर और रॉक कैवीज शामिल है और यह एगोटी, चिंचिला और न्यूट्रिया से संबंधित है कैपीबारा सवाना और घने जंगलों में निवास करता है और जल निकायों के पास रहता है यह एक अत्यधिक सामाजिक प्रजाती है और एक सौ तक के समुहों में पाया जा करता है लेकिन आमतोर पर दस से बीस के समुहों में रहते हैं कैपी बारा का शिकार उसके मास और खाल के लिए और उसकी मोटी वसायुक वचा से निकलने वाली चर्वी के लिए किया जाता है इसका सामान्य नाम तुपी कापिउरा से लिया गया है जो पतली पत्तियां खाता है कैपी बारा और लेसर कैपी बारा दोनों चट्टानी गुहाओं के साथ साथ हाइडरो चोयरिने उप परिवार से सम्बंधित है जीवित कैपीबारा और उनके विलुप्त रिष्टेदारों को पहले उनके अपने परिवार हाइडरो चोयरिडे में वर्गी कृत किया गया था 2002 के बाद से आन्विक फाइलोजेनेटिक अध्यैनों ने हाइडरोचेरस और केरोडोन रॉक कैवीज के बीच घनिष्ट संबंध को मान्यता दी है जो कैविडे के उपरिवार में दोनों प्रजातियों की नियुक्ती का समर्थन करता है कैपी बारा का शरीर भारी बैरल के आकार का और सिर छोटा होता है इसके शरीर के उपरी हिस्से पर लाल भूरे रंग का फर होता है जो नीचे पीले भूरे रंग में बदल जाता है इसकी पसीने की ग्रंथिया इसकी त्वचा के बालों वाले हिस्सों की सतह पर पाई जाती हैं जो एक असामान्य विशेष्टा है इसके नीचे बालों की कमी होती है और उसके रक्षक बाल उपरी बालों से बहुत कम भिन्न होते हैं वयस्क कैपी बारा लंबाई में 106 से 134 सेंटीमीटर और 3.48 से 4.40 फीट तक बढ़ते हैं कंधों पर 50 से 62 सेंटीमीटर और 20 से 24 इंच लंबे होते हैं और आमतोर पर उनका वजन ओस्तन 35 से 66 किलोग्राम और 77 से 146 पाउंड होता है महिलाएं पुरुषों की तुलना में थोड़ी भारी होती हैं ब्राजील की एक जंगली मादा का वजन 91 किलोग्राम 201 पाउंड और उरुग्वे के एक जंगली नर का वजन 73.5 किलोग्राम 162 पाउंड है कैपी बारा के पैर थोड़े जालदार और अवशेशी पूँच वाले होते हैं उनके पिछले पैर उनके अगले पैरों की तुलना में थोड़े लंबे होते हैं उनके पिछले पैरों में तीन उंगलिया और अगले पैरों में चार उंगलिया होती हैं आखें और कान उनके सिर के उपर होते हैं कैपी बारा अर्धजलिय स्तंधारी हैं जो चिली को छोड़कर दक्षिन अमेरिका के सभी देशों में पाए जाते हैं वे जीलों, नदियों, दलदलों, तालाबों और दलदल जैसे जल निकायों के पास घने जंगली इलाकों में रहते हैं साथ ही बाढ़ वाले सवाना और उश्नक्ति बंधिय वर्शावन में नदियों के किनारे रहते हैं वे शांदार पैराख हैं और एक बार में पांच मिनट तक पानी के भीतर अपनी सांस रोक सकते हैं कैपी बारा पशु फार्मों में फलाफूला है वे उच्छ घनत वाली आबादी में औस्तन 10 हेत्यर 25 एकड के घरेलू क्षेत्र में घुनते हैं कैपी बारा शाकाहारी हैं जो मुख्य रूप से घास और जलिये पौधों के साथ-साथ फलों और पेडों की छाल खाते हैं वे बहुत चैनात्मक फीडर हैं और एक किस्म की पत्तियों को खाते हैं और उसके आसपास की अन्य प्रजातियों की उपेक्षा करते हैं शुष्प मौसम के दौरान वे अधिक विविधता वाले पौधे खाते हैं क्योंकि कम पौधे उपलब्ध होते हैं जबकि वे गीले मौसम के दौरान धास खाते हैं, कैपी बारा जो पौधे गर्मियों के दौरान खाते हैं, वे सर्वियों में अपना पोशन मूले खो देते हैं, इसलिए उस समय उनका सेवन नहीं किया जाता है कैपी बारा का जबड़ा लंबा नहीं होता है इसलिए वे भोजन को अगल गल के बजाए आगे पीछे करके चबाते हैं अपने भोजन से अधिक्तम प्रोटीन और विटामिन निकालने के लिए वे मवेशियों के समान जुगाली करते हैं धास खाने से होने वाले लगातार घिसाव की भरपाई के लिए कैपी बारा के सामने के दान्त लगातार बढ़ते रहते हैं उनके गाल के दान्त भी लगातार बढ़ते रहते हैं अपने रिष्टेदार गिनी पिक की तरह कैपी बारा में विटामिन सी को संचलेशित करने की क्षमता नहीं होती है और कैद में विटामिन सी के साथ पूरक नहीं होने वाले कैपी बारा में सकरवी के संकेट के रूप में मसूरों की बीमारी विक्सित होने की संभावना होती है उनका जीवनकाल आठ से दस साल का हो सकता है लेकिन जगुआर और प्यूमा जैसी बड़ी बिल्लियों, बाज और काइमैन जैसे गैरस्तंधारी शिकारियों के शिकार के कारण वे जंगल में चार साल से भी कम जीवित रहते हैं कैपी बारा हरे एनाकोंडा का भी पसंदीदा शिकार है कैपी बारा को मिलनसार माना जाता है हालाकि वे कभी कभी अकेले रहते हैं, वे आमतौर पर लगभग 10 से 20 के समूह में पाए जाते हैं जिनमें 2 से 4 वयस्क नर, 4 से 7 वयस्क मादाएं और 6 बच्चे होते हैं शुष्क मौसम के दौरान कैपी बारा समूहों में 50 या 100 के समूह में हो सकते हैं जब धंकी दी जाती है या जब मादाएं बच्चों को चरा रही होती हैं तो वे कुट्टे की तरह भौंक सकते हैं कैपी बारस में दो प्रकार की गंध ग्रंथियां होती हैं एक मोरिलो जो ठूथन पर स्थित होती है और गुदा ग्रंथियां दोनों लिंगों में ये ग्रंथियां होती हैं लेकिन पुरुषों में मोरिलों बहुत बड़े होते हैं और वे अपनी गुडा ग्रंथियों का अधिक बार उपयोग करते हैं पुरुषों की गुडा ग्रंथिया भी अलग किये जा सकने वाले बालों से पंक्तिबर्ध होती है गंध स्राव का एक क्रिष्टलिय रूप इन बालों पर लेपित होता है और पौधों जैसी वस्तूओं के संपर्क में आने पर निकलता है इन बालों में लंबे समय तक रहने वाली गंध का निशान होता है और अन्य कैपी बारा द्वारा इसका स्वाद लिया जाता है कैपी बारस वस्तूओं पर अपने मौरिलों को रगड़ कर या स्क्रब पर चल कर और अपने गुदा ग्रंथियों से इसे चहनित करके गंधचेन बनाते हैं कैपी बारस पेशाब करके अपनी गंध को और अधिक फैला सकते हैं हाला कि महिलाएं आमतौर पर बिना पेशाब किये निशान बनाती हैं और समग्र रूप से पुरुषों की तुलना में कम बार गंधचेन लगाती हैं मादाएं अक्सर गीले मौसम के दौरान मद में होती हैं वस्तूओं के अलावा नर्मादाओं को भी सुंढते हैं कैपी बारा का गर्भाधान 130 से 150 दिनों का होता है और आस्तन एक बार में 4 से 8 बच्चे पैदा होते हैं जन्म भूमी पर होता है और मादा नवजात शिशु को जन्म देने के कुछ ही घंटों के भीतर समूह में फिर से शामिल हो जाती हैं कैपी बारा जो गतिशी होते ही समूह में शामिल हो जाते हैं एक सप्ताह के भीतर बच्चे घास खा सकते हैं लेकिन समूह में किसी भी मादा से दूध पीना जारी रख सकते हैं जब तक की लगभग 16 सप्ताह तक दूध नहीं छूट जाता जो वा मुख्य समूह के भीतर एक समूह बनाते हैं वेनेजुएला में अप्रेल और मई के बीच और ब्राजील के माटो ग्रोसों में अक्टूबर और नवंबर के बीच प्रजन चरम पर होता है कैपी बारा जमीन और पानी में काफी फुर्तीले होते हैं वे उतक्रिष्ट तैराक हैं और पांच मिनट तक पूरी तरह से पानी में डूबे रह सकते हैं इन में एक ऐसी क्षमता होती है जिसका उप्योग वे शिकारियों से बचने के लिए करते हैं कैपी बारा केवल अपनी नाक बाहर रख कर पानी में सो सकते हैं जैसे जैसे दिन के दौरान तापमान बढ़ता है वे पानी में लोटने लगते हैं और फिर दोपहर और शाम के समय चरने लगते हैं वे कीचर में लोटते हुए भी समय बिताते हैं वे आधी रात के आसपास आराम करते हैं और फिर सुभा होने से पहले चर्णा जारी रखते हैं कैपी बारा को संकट ग्रस्ट प्रजाती नहीं माना जाता है उनकी आबादी पूरे दक्षिन अमेरिकी क्षेतर में स्थिर है हालान की कुछ क्षेतरों में शिकार के कारण उनकी संख्या कम हो गई है कुछ क्षेतरों में कैपी बारा का शिकार उनके मास और खाल के लिए किया जाता है कैपी बारा ने दक्षिन अमेरिका में शहरी करण को अच्छी तरह से अपना लिया है वे चिडिया घ्रो और पार्कों में कई क्षेत्रों में पाए जा सकते हैं और कैद में 12 साल तक जीवित रह सकते हैं जो उनके जंगली जीवन काल से दोगुना से भी अधिक है कैपी बारा की खेती दक्षिन अमेरिका में मास और खाल के लिए की जाती है कुछ खेत्रों में मास को खाने के लिए अनुप्युक्त माना जाता है जबकि अन्यक खेत्रों में इसे प्रोटीन का एक महत्वपूवन स्रोत माना जाता है हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले वीडियो देखने के लिए धन्यवाद